आज नहीं तो कल, दो दिन मिला के मैं तीन वीडियोस अपलोड करने वाला हूँ और तीनों का मैं मुद्दे अभी बता देता हूँ अगर कोई इंटरेस्टेड है, क्योंकि आप लोगों को पता है जो लोग अगर कोई ऐसा व्यक्ति देख रहा है, ज़रूर वो ऐसा व्यक्ति ही देख रहा होगा, मैक्सिमम चांसेस यही हैं, क्योंकि मैंने यूट्यूब एनालिटिक्स चेक किया तो नाइन्टी फाइव परसेंट के आसपास वो लोग देखते हैं, ये बात मैं पहले भी बोल चुका हूँ, जिन्होंने सब्सक्राइब तो नहीं किया लेकिन वो रेगुलरली देखते हैं, ये मैंने नोटिस किया है। तो मेरी रिक्वेस्ट उनसे इतनी ही है कि अगर आप सब्सक्राइब करके देखेंगे तो आपका कुछ नहीं जा रहा है और मुझे एक सेंस ऑफ मोटिवेशन फील हो जाएगा। तो आप इतना कर दीजिए कि अगर आप कभी देखें और आपको लगे कि मैंने सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप कर दिया करिए। अब आते हैं टॉपिक पे, वो तीन टॉपिक्स कौन कौन से हैं। पहला टॉपिक ये है, आ, शायद इसी वीडियो का टॉपिक हो जाए, कि ओवैसी को बहुत दिक्कत है कि मोदी जी वहाँ क्यों जा रहे हैं, कॉन्स्टिट्यूशन की ओथ लिए उन्होंने, तो ram mandir के Bhoomi Pujan पे जाना सही नहीं है सेकुलर स्टेट के लिए। दूसरा मुद्दा ये है कि जो हमारे बीच जो बहुत सारे सेकुलर मुसलमान हैं जिनकी मैं बहुत रिस्पेक्ट करता हूँ, लेकिन उनके बहुत सारे ऐसे ऐसे चीज़ें निकल के आ रही हैं आ, कि आ, एक फैज़ खान साहब हैं, वो कह रहे हैं कि हम राम जी के ननिहाल से मिट्टी लेके जाएंगे वहाँ पे Bhoomi Pujan में और अपना योगदान भी देंगे वगैरह वगैरह। कोई दिक्कत नहीं है हमें, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन उसको बाद में इस्तेमाल इस तरीके से किया जाता है, उसको मैं प्रूफ के साथ आपको दिखाऊंगा। तो उसके बारे में मैं बात करना चाहता हूँ कि आज तो वो ये कह के कर रहे हैं, लेकिन अगर ऐसा है तो वो क्यों नहीं इस्लाम ही छोड़ देते, क्योंकि इसके पीछे तो थोड़ी सी थ्योरी आप वेट करिएगा, अगली वीडियो में आएगी। तीसरा मुद्दा ये है कि कैसे इस्लाम में कन्वर्जन अगर हो भी जाए तो भी लोग वापस आ रहे हैं, और इस्लाम में कन्वर्ट होने के बाद भी, मुसलमान होने के बाद भी लोग एस सी एस टी दलित का रिजर्वेशन के सारे फ़ायदे यूज़ कर रहे हैं, और जब उनको पकड़ा गया तो बहुत सारे लोग वापस से इस्लाम छोड़ भी चुके। तो या तो देखा जाए कि ये वही लोग हैं जो फ़ायदे के लिए कन्वर्ट हुए थे, वापस से फ़ायदे के लिए वापस आ गए। तो वीडियो में बने रहिएगा एंड तक, और अगर आपको मेरी बातें जेन्युइन लगती हों, लॉजिकल लगती हों एक तर्क के साथ, तो आप वीडियो शेयर किया करिए, ताकि ऐसे बहुत लोग हैं जिनको एक अलग पर्सपेक्टिव सुनना बहुत ज़रूरी है, और अगर उनको लगता है कि वो मुझे काउंटर कर सकते हैं अपने अलग लॉजिक के साथ, तो वो मुझे काउंटर किया करें, मुझे भी एक नया पॉइंट ऑफ व्यू देखने को मिलेगा और फिर मैं भी काउंटर करूँगा, एक टू वे कॉन्वर्सेशन होगा, तो दोनों में से कोई एक पार्टी तो कन्विंस हो ही जाएगी किसी एक मुद्दे पे।
hindu भाइयों, शेर बनो, जवाब दो, ना शेर बन सको तो शेयर करो, दबा के शेयर करो।
इस वीडियो में मुद्दा है ओवैसी। ओवैसी जी को मेरा जवाब है कि आ, उन्होंने सवाल पूछा कि प्राइम मिनिस्टर ने कॉन्स्टिट्यूशन की ओथ ली है, ठीक, और ये एक सेकुलर स्टेट है, सेकुलर नेशन है, जो कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में भी लिखा है, उससे हम लोग बाध्य हैं, ऐसा उनका कहने का मतलब है। और उन्हें Bhoomi Pujan के लिए Ayodhya नहीं जाना चाहिए, इससे शायद उन्हें लग रहा है सेकुलरिज्म को खतरा है। तो मैं यहाँ कुछ बातें उनसे कहना चाहता हूँ। यहाँ तीन ऐसे फैक्टर हैं जिसको ध्यान में रखना बहुत ज़रूरी है। पहली चीज़, आ, जो प्राइम मिनिस्टर जा रहा है वो हिंदू है या फिर कोरोना पैंडेमिक चल रहा है, और तीसरा वो एक मंदिर है, मंदिर के Bhoomi Pujan के लिए। तो इस केस में हिंदू हिंदू टेम्पल में नहीं जाएगा तो मस्जिद में जाएगा, तो शायद ज़्यादा अजीब लगेगा कि वो अपने पॉलिटिकल गेन के लिए, वोट बैंक की अपीजमेंट के लिए, जैसा कांग्रेस और केजरीवाल ने किया हुआ है ऑलरेडी, पूरा टोपी वोपी पहन के और नमाज वमाज के टाइम पे और जो भी बकरीद वगैरह। तो जब उन लोगों ने किया तब तो आपने क्वेश्चन नहीं किया कि भाई आप हिंदू हैं, मुसलमानों की चीज़ों में इतना इन्वॉल्व क्यों हो रहे हैं, आपको क्या अपीजमेंट की पॉलिटिक्स करनी है, जो जो फेथ प्रैक्टिस कर रहा है आप करने दीजिए, आप, आप एक पॉलिटिशियन है, आप कोई मैसेज नहीं दे सकते, एक सेकुलर स्टेट है, आप जो हैं आप वही अपना ही फॉलो करिए, आप किसी को इंटरप्ट मत करिए, किसी को रोकिए मत, लेकिन आप ज़बरदस्ती इन्वॉल्व भी मत होइए, तब तो समझ में आता। लेकिन एक हिंदू राजा, एक हिंदू प्रधानमंत्री अपने ही आस्था के मंदिर में अगर जा रहा है, और रही बात कोरोना पैंडेमिक की जो बीच वाला स्टेप है, अब मुझे कोई ये बता दे कि वहाँ पे जाने वाले सबकी टेस्टिंग और प्रिकॉशन सब कुछ लिए ही जाएंगे, लोग भी सीमा में होंगे, मतलब कि सीमित लोग होंगे। दूसरा, एक नरेंद्र मोदी जी देश के प्रधानमंत्री हैं, उसके साथ साथ यहाँ के नागरिक भी हैं, तो ये उनका कॉन्स्टिट्यूशनल राइट भी है कि, और फंडामेंटल राइट भी है कि वो अपने रिलीजियस प्रैक्टिस कर सकें। वो कर रहे हैं, देश में दुनिया में कहीं भी जाने का उनको हक है, जा रहे हैं। तो इसमें कॉन्स्टिट्यूशन बात कहाँ से आ गई? अच्छा ठीक है, उनको लगता है कि कॉन्स्टिट्यूशन की ओथ ली है तो आप मंदिर क्यों जा रहे हैं? अरे तो हिंदू कहाँ जाए?
इस सज्जन को क्या तकलीफ है भाई, क्या तकलीफ है इनको?
कॉन्स्टिट्यूशन की ओथ लिया है तो कंपलसरी तो है नहीं ना कि सिर्फ मस्जिद में ही जाए, ऐसा भी तो कहीं नहीं लिखा है। तो ओवैसी या ओवैसी के समर्थक या कोई भी जो ओवैसी तक मेरी बात पहुंचा सके, मुझे इस बात का जवाब ला के दिखा दे। जब ओवैसी ने शपथ ली तो उन लोगों ने तो अपने सारे रिलीजियस नारे लगाए, नारे तकबीर, अल्लाह अकबर, जय भीम जय भीम, ये लोग लगाते हैं। तो अगर ओवैसी ने ऐसा किया है तब नहीं ध्यान आया कि मैं एक सेकुलर स्टेट में हूँ, सिर्फ जय हिंद बोलना चाहिए, ठीक।
तो सारी चीज़ें लागू होती हैं नरेंद्र मोदी पे, सब कुछ फॉलो करना कंपलसरी है नरेंद्र मोदी के लिए, ठीक। तो उसकी अपनी मर्जी, अपनी पर्सनल लिबर्टी सब भाड़ में जाए। पॉलिटिशियन होने के साथ साथ, देश का प्रधानमंत्री होने के साथ साथ वो एक देश का नागरिक है, hindu है, उसके अपने फंडामेंटल राइट्स हैं, वो प्रैक्टिस नहीं कर सकता। यही कहना चाहते हैं आप, या आपके हर फालतू सवाल का वो जवाब देता फिर है। फिर भी कोई डाउट हो, कोई आपका अजीब सा लॉजिकल ट्विस्ट टर्न से भरा हुआ कोई सवाल हो तो कमेंट में बता देना। मेरी जितनी नॉलेज होगी, जितनी मेरी क्षमता होगी, मैं जवाब दे दूंगा। जय हिंद, वंदे मातरम।
I got broads in Atlanta, just to lean the family. Credit cards and the scammers, hitting the licks in the bando.
Hindu भाइयों, शेर बनो, जवाब दो। ना शेर बन सको तो शेयर करो, दबा के शेयर करो।